हैं आप? देखो, आज हम चर्चा आपसे करेंगे बंगाल की खाड़ी में आए अम्फान चक्रवात के विषय में। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अम्फान आ चुका है और ये ये जो अम्फान का तंत्र है, कहने का मतलब सिस्टम ऑफ अम्फान, ये अप्रैल के लास्ट से ही देखा जा रहा है कि निकोबार के आसपास ये एक निम्न वायुदाब का केंद्र विकसित हुआ और धीरे धीरे आगे बढ़ता गया और 20 मई तक ये माना गया है कि ये पश्चिमी बंगाल, उड़ीसा को प्रभावित करते हुए बांग्लादेश को भी प्रभावित करेगा। जो इसका ट्रैक है, रूट जो है, ये अपने सागर आइलैंड और बांग्लादेश के मध्य से होकर ये गुजरेगा। <clears throat> तो इस चक्रवात की स्थिति क्या है? जैसे हमने नाम क्या दिया, अम्फान। ये जो नाम है थाईलैंड ने दिया अम्फान। तो ये जो नामकरण की पुरानी पद्धति थी जिसमें आठ देश सम्मिलित थे, आठ आठ नाम देते थे, सिक्सटी फोर यानी चौंसठ नाम वो देते थे। उस उस लिस्ट का अंतिम नाम है। इसके बाद जो नई लिस्ट प्रोवाइड कराई गई है तेरह देशों के द्वारा, तेरह तेरह नाम दिए गए हैं, वहाँ से शुरुआत हो जाएगी। तो यह एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। अगर बंगाल की खाड़ी में आया है तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो बंगाल की खाड़ी में आते हैं वो अवदाब की श्रेणी में आते हैं। किसमें? डिप्रेशन। लेकिन डिप्रेशन का जो वेग होता है, कहा गया अवदाब जो प्रकार के जो चक्रवात होते हैं उनका वेग जो दिया गया सामान्यतः 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से आगे बढ़ते हैं। लेकिन जब इससे अधिक वेग ये प्राप्त कर लेते हैं 100 किलोमीटर से प्रति घंटा से अधिक, तो इसको सुपर साइक्लोन का नाम दे दिया जाता है। तो जहाँ तक इसकी वेग की बात है तो कहा गया कि 200 किलोमीटर प्रति घंटा का वेग प्राप्त कर सकता है, लेकिन अभी-अभी जो सूचना मिली है कि एक सौ पचासी किलोमीटर प्रति घंटा तक जा सकता है। तो ये सुपर साइक्लोन है। अब ऐसा साइक्लोन कब आया था? तो 99 में, यानी 1999 में एक सुपर साइक्लोन उड़ीसा के तट को प्रभावित किया था और बड़े पैमाने पर तबाही उसने किया था। तो ये चक्रवात कैसे गुजर रहा है उसके विषय में भी ट्रैक भी आपको मैं दिखा दूंगा, लेकिन उससे पहले सामान्य नॉलेज जो दिया जाएगा, हम सामान्य जानकारी आपको दी जाएगी कि वास्तव में चक्रवात होते क्या हैं, इसको कैसे हम परिभाषित करें। तो ये वायुमंडलीय जो परिसंचरण होता है उसमें उसके कारण ये होने वाली एक अद्भुत परिघटना है जो वैश्विक स्तर पर अक्सर ही देखी जाती है। तो वास्तव में ये होता क्या है? तो वास्तव में जो चक्रवात होते हैं, निम्न वायुदाब के केंद्र होते हैं। अगर इसको हम व्यवस्थित तरह से परिभाषित करें तो चक्रवात एक विशिष्ट चक्रीय वायु संचार प्रणाली होते हैं। चक्रीय वायु संचार प्रणाली होते हैं जिसके केंद्र में निम्न वायुदाब होता है तथा परिधि पर उच्च वायुदाब होता है और इन दोनों के मध्य, केंद्र और परिधि के मध्य वायुदाब प्रवणता विकसित होती है, जिसके परिणाम स्वरूप परिधि हवाएँ तीव्रता से केंद्र की ओर जाती हैं और उसको धकेलते हुए आगे की तरफ चलती हैं और टक्कर के बाद जब उसमें संचार में की हवाएँ जो हैं ऊपर की तरफ जाती हैं तंत्र की, तो भौतिक परिवर्तन होता है। बेसिकली एडियाबेटिक टेम्परेचर चेंज तीव्रता से होता है, रुद्धोष्म तापमान परिवर्तन, और अनेक प्रकार के बादल निर्मित होते हैं। क्योंकि जब हवाएँ ऊपर जाती हैं तो शीतल होती हैं, शीतल होती हैं तो सापेक्षिक आर्द्रता क्या होती है, तीव्रता से बढ़ जाती है। तो सामान्य रूप से अगर चक्रवातों की हम बात करें तो जो चक्रवात है, जैसे मान लो कि यहाँ पर निम्न वायु दाब केंद्र है तो इसके चारों तरफ समदाब रेखाएँ विकसित होती चली जाती हैं और केंद्र से ऊपर, केंद्र से बाहर की तरफ जाते हुए क्रमशः वायु दाब बढ़ता जाता है। <clears throat> मान लिया ये यहाँ तक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, लो प्रेशर हुआ और चार परिधि परिधि की तरफ क्या हो जाता है, हाई प्रेशर। कहने का मतलब कि यहाँ पर क्या है, हाई प्रेशर है, इधर इधर ये हाई प्रेशर है, मान लो परिधि, तो परिधि से हवाएँ तीव्रता से केंद्र की ओर जाती हैं और ये चक्रीय संचार तंत्र का क्या होता है, विकास होता है। अब इनकी दिशा की अगर हम बात करें, सामान्य रूप से दिशा, तो जैसे मान लिया गया कि ये नॉर्थ हेमिस्फीयर है यानी उत्तरी गोलार्ध है और ये साउथ हेमिस्फीयर है, साउदर्न कहने के बाद दक्षिणी गोलार्ध। तो उत्तरी गोलार्ध में इनकी दिशा एंटी क्लॉकवाइज होती है, ऐसे चलेंगे, जैसे आप देखो ऐसे घूमते हुए जा रहा है ये, घड़ी के विपरीत सुई, माने घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में एंटी क्लॉकवाइज, और जबकि इधर जाएगा तो क्लॉकवाइज, कहने का मतलब दक्षिणी गोलार्ध में क्लॉकवाइज होता है। अगर हम <clears throat> अम्फन को अभी छोड़ देते हैं, सामान्य चक्रवात के ऊपर हम आते हैं, तो सामान्य स्थिति ये आ जाती है कि अगर वैश्विक स्तर पर हम देखते हैं क्षेत्रीय आधार पर, तो जो चक्रवात विकसित होते हैं क्षेत्र के आधार पर दो भागों में हम बांट देते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, कहने का मतलब टेम्परेट साइक्लोन, क्या ले लेंगे, टेम्परेट साइक्लोन, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, इसको समझ लें चक्रवात।
नंबर एक। और नंबर दो हम लेंगे उष्णकटिबंधीय यानी ट्रॉपिकल साइक्लोन। ट्रॉपिकल साइक्लोन कहने का मतलब उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। चक्रवात नाम से सुना जाता है चक्रीवात यानी घूमती हुई हवा। अब ये जो चक्रवात हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, ये सामान्यतः आप देखें तो 35 से पैंसठ अक्षांशों के मध्य 35 से पैंसठ अक्षांशों के मध्य ये महाद्वीप और महासागरों के संगम पर विकसित हो जाते हैं और पश्चिमा पवन के प्रभाव में आकर ये पश्चिम से पूरब की ओर चलते हैं। और ये सामान्य प्रकार के वर्ष भर विकसित होते हैं, चूँकि वाताग्र के सहारे ये विकसित होते हैं तो वर्ष भर वाताग्र इन क्षेत्रों में जिसको पश्चिमी यूरोप तुल्य जलवायु जानते हैं तो उसमें विकसित होते हैं और चलते रहते हैं। जहाँ इनके परिधि, कहने का मतलब ये प-, अगर ले लिया जाए ये केंद्र है और परिधि है, तो इनके बीच जो वायुदाब प्रवणता होती है, जिस बैरोमेट्रिक स्लोप कहते हैं, ये वायुदाब प्रवणता जो होती है सामान्यतः 10 से 20 मिलीबार की होती है। कितना? 10 से 20 मिलीबार की, लेकिन कभी-कभी ये 35 मिलीबार तक चले जाते हैं। जब ये सिचुएशन होती है तो लगभग ये 32 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से आगे बढ़ते, जब ये स्थिति हो जाती है तो 60 से इस पर चौंसठ पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा से ही आगे बढ़ते हैं और सामान्य रूप से बारिश करते हैं। इनको समझाने के लिए, चूंकि इसमें बहुत ज़्यादा क्या है, एक तरह से समानता होती है, तो समझाने के लिए पोलर फ्रंट थियरी दी जा चुकी है, यानी ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत जो रेगुलर क्लासेज होंगी उसमें मैं बताऊंगा। तो ये आज जो है अम्फन है, एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। तो उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में सामान्यतः सागर की सतह पर विकसित होते हैं। कहाँ विकसित होते हैं? सागर की सतह पर। अब ये चक्रवात जो है, कुछ चक्रवात इसमें उष्णकटिबंध में महाद्वीपीय भाग यानी स्थलीय भाग पर विकसित होते हैं, जैसे टॉर्नेडो। तो चूंकि ये छोटे होते हैं, अत्यधिक प्रचंड होते हैं, तो इनकी तीव्रता के आधार पर इनको दो भागों में क्या किया गया, बांट दिया गया। तो ये आपको समझ में आई, समान रूप से बता दिया कि जो टेम्परेट साइक्लोन है ये मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में है, पश्चिम से पूरब की ओर चलते हैं, उन क्षेत्रों को प्रभावित करते हैं। अब जहां तक इसकी बात है, इसको हम लेंगे।
ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन है, कहने का मतलब जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ट्रॉपिकल साइक्लोन, इसको दो भागों में बांट दिया जाता है इसकी तीव्रता के आधार पर। यानी उष्णकटिबंधीय चक्रवात को दो भागों में बांटेंगे, चले हिंदी में ले लें। पहला गौण चक्रवात, या इसको इंग्लिश में हम क्या कह सकते हैं, वीक, ठीक। और दूसरा होता है प्रचंड यानी स्ट्रांग, प्रचंड चक्रवात, स्ट्रांग साइक्लोन, ठीक। इसमें जो है दो चक्रवात आते हैं इसके अंतर्गत, जो वीक गौण चक्रवात या कमजोर चक्रवात है, इसमें दो आएँगे। एक आता है डिस्टरबेंस, जिसको हम क्या कहते हैं, विक्षोभ, याद होगा पश्चिमी विक्षोभ, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, डिस्टरबेंस। और दूसरा होता है अवदाब, डिप्रेशन, अवदाब कहने का मतलब क्या होगा, अवदाब। अवदाब को क्या बोलेंगे, डिप्रेशन। और ये है डिस्टरबेंस, जैसे वेस्टर्न डिस्टरबेंस, पछुआ, ये काफी लंबे समय तक बने रहेंगे, हल्की फुल्की वर्षा करते हैं। जैसे पश्चिमी विक्षोभ सामान्यतः हमारे यहाँ होता है मैदानी क्षेत्रों में, राजस्थान से लेकर मैदानी क्षेत्रों। अवदाब, अवदाब सामान्यतः जो बंगाल की खाड़ी के चक्रवात है उनको अवदाब की श्रेणी में रहते हैं। इसी पर अभी वापस हम आएँगे। जो स्ट्रांग है, स्ट्रांग में जो है दो आएँगे, एक आएगा हरिकेन, क्या आएगा नंबर वन हरिकेन, हरिकेन, और दूसरा आएगा टोर्नेडो। तो ये जो हरिकेन है ये कैरेबियन सागर में आते हैं, चीन सागर में भी आते हैं तो वहाँ हरिकेन कहते हैं। कैरेबियन सागर वालों को जो कहने का मतलब जो चीन के आसपास आता है उसको टाइफून कहते हैं। तो इन क्षेत्रों को प्रभावित करते हैं। सर्वाधिक इसका प्रभाव होता है कैरेबियन सागर के आसपास अमेरिका, यानी उत्तरी अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको तथा कैरेबियन द्वीप समूह को प्रभावित करते हैं। तो एक दो चक्रवात का नाम भी जानते हैं, जैसे नरगिस वगैरह थे।
और ये जो टोर्नेडो हैं ये काफ़ी खतरनाक होते हैं, ये स्थलीय भाग पर भी विकसित होते हैं, सबसे ज़्यादा प्रभाव ये डालते हैं कहाँ पर? अमेरिका, यानी उत्तरी अमेरिका के महान मैदान क्षेत्र में ज़बरदस्त आते रहते हैं, चीन में भी है, भारत में भारत में इसको बाउंडर थंडर स्टॉर्म के नाम से हम जानते हैं। अब हम जो कंसंट्रेट करेंगे अवदाब पर, अवदाब क्योंकि अम्फन है। अब देखो एक अवदाब या प्रचंड चक्रवात जो होता है, कहा गया कि जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात प्रचंड प्रकार का है या सुपर साइक्लोन है, तो एक सुपर साइक्लोन या प्रचंड चक्रवात का पावर यानी शक्ति कितनी है, तो वैज्ञानिकों ने बताया कि जो नागासाकी हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराए गए थे, वैसे बम को अगर ले लिया जाए तो एक प्रचंड उष्णकटिबंधीय चक्रवात की शक्ति दस हजार परमाणु बमों की होती है। दस हजार परमाणु बमों की होती है। तो आप खुद इमेजिन करें कि ये कितने बड़े पैमाने पर तबाही कर सकते हैं। अभी एनर्जी कहाँ से आती है? तो वाष्प की एनर्जी होती है, जो बैरोमेट्रिक स्लोप जितना तेज रहेगा उतना होगा। कभी-कभी तो जैसे कि सामान्यतः माना गया कि सामान्य जो वायुदाब हमारा है, सामान्य वायुदाब माना जाता है लगभग इतना मिलीबार सागर सतह पर, लेकिन कभी-कभी उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में 650 मिलीबार तक तापमान गिर जाता है, तो कितना अंतर हो गया। तो ये परमाणु बम से भी खतरनाक हो जाते हैं बैरोमेट्रिक स्लोप जब इतना हुआ तो। अब देखो अवदाब की बात करूंगा, मैं आ जाऊंगा पुनः अपने बंगाल की खाड़ी की तरफ। तो यहाँ पर जो बंगाल की खाड़ी में अरब सागर में जो चक्रवात आते हैं उनको डिप्रेशन के नाम से ही जाना जाता है। लेकिन इसमें ये देखा जाता है कि जो डिप्रेशन हमारे पास है, अवदाब, जो अवदाब हमारे पास है, जो बंगाल की खाड़ी में आया डिप्रेशन, इनका सामान्य वेग माना गया कि 50 से 60 किलोमीटर, 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा होगा। लेकिन ये अधिक वेग, जलवायु परिवर्तन भी हो रहा है, सब कुछ परिवर्तित हो रहा है, तो ये 200 किलोमीटर प्रति घंटा का भी चाल ले लेते हैं। कहने का मतलब वेग प्राप्त करते हैं। जैसे अम्फन के विषय में बोला गया कि पहुंच जाएगा 200 किलोमीटर, तो ये सुपर साइक्लोन है। और बंगाल की खाड़ी में 19 वर्षों के बाद लगभग, हाँ 19-20 वर्ष हो गया, 99 में आया था, 19 वर्ष मान लो, 99 में सुपर साइक्लोन उड़ीसा के तट से टकराया था और बड़े पैमाने पर तबाही हुई थी, कई तहसीलों में तो कई गांवों का पता ही नहीं चला। फिर 71 में आया था, <coughs> सॉरी <coughs> 70 के दशक के शुरुआत में, तो तटीय भाग बांग्लादेश तक लगभग 3 लाख लोग मारे गए थे। लेकिन अब हमारे यहाँ डिजास्टर मैनेजमेंट में काफ़ी कुछ सुधार हो चुका है, कई चक्रवात आते हैं, हम आशा भी करते हैं कि इसमें भी हमारी डिजास्टर जो आपदा प्रबंधन की टीमें अच्छी काम कर रही हैं, कैजुअलिटी होगी ही नहीं। तो ये बड़े खतरनाक होते हैं। अब जहाँ तक कहा गया किससे चलते हैं, जब ये वेग अधिक हो जाता है, कहने का मतलब कि इससे 100 किलोमीटर प्रति घंटा के आगे अगर ये जा रहे हैं तो अब ये हो जाते हैं सुपर साइक्लोन। सुपर साइक्लोन कहने का मतलब ये अति तीव्र हो जाएँगे। अब जहाँ तक अम्फन की बात है तो कहा गया कि जो आठ देश एक लिस्ट जारी करते थे, उस लिस्ट में ये क्या है, अंतिम नाम है, अभी आपको दिखाएँगे। तो इस स्थिति से अगर हम देखते हैं तो ये अगर आप देखो तो स्थिति हमारी ये है कि ये जो बंगाल की खाड़ी में ये चलते हैं ये साइक्लोन, तो जैसे ये साइक्लोन चला, एक सामान्य साइक्लोन हम लेते हैं, यहाँ से ये बढ़ा, तो इनकी जो दिशा होती है सामान्यतः पश्चिम या उत्तर पश्चिम की ओर होती है। सामान्यतः पश्चिम या उत्तर पश्चिम की ओर होती है। अगर ऑस्ट्रेलियाई सागर में तो पश्चिम की ओर होगी। अम्फन जो है बताया जाता है कि उनतीस अप्रैल को यहाँ से शुरू हुआ, धीरे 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 ट्रैक लेते लेते यहाँ तक गया। अब यहाँ से ये इधर की तरफ जा रहा है। यहाँ पर अगर आप ध्यान रखें तो ये सागर द्वीप है, सागर द्वीप, और यहाँ पर बांग्लादेश का हटिया द्वीप, इन दोनों के बीच से होकर ये गुजर रहा है। और स्पीड बताई गई, अभी तक बताया जा रहा है कि अभी वर्तमान में जो सूचना मिली है लगभग ये एक सौ पचासी किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड ले लेगा। तो इन क्षेत्रों में ये बारिश तो होगी, लेकिन यहाँ पर ये जो देखा जा रहा है ये बड़े लेवल पर तबाही करेगा। अब देखा जाए कि क्या करता है, तो ये स्थिति आ गई। अब जहाँ तक लिस्ट है कि इनकी हमें ट्रैक अगर हम वर्तमान में हम देख रहे हैं इस स्थिति को कि कैसे इसको हम करेंगे, तो जैसे आप जो प्राप्त हुआ है हमें ये ये जो मैप आपको दिखाई दे रहा है कि ये ये इसका ट्रैक जो सैटेलाइट से लिया गया, ये देखो आप जैसे वहाँ बताया गया उसी तरह से ये जा रहा है। यहाँ से आया, अब यहाँ से ट्रैक चेंज किया तो सागर आइलैंड और हटिया द्वीप के बीच से होकर गुजरेगा और इधर जाएगा। अभी कुछ सूचना आ रही है कि शायद ये कमज़ोर हो जाए, भगवान करे कमज़ोर हो जाए तो तबाही थोड़ी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो एक तो ये स्थिति हमें दिखाई दे रही है।
ठीक। अब जो नामकरण किया गया इसका, जैसे जो क्वेश्चन आपके पास आएंगे, तो जो नामकरण किया गया, जैसे पुराना नाम है, देखो ये पुराना नामकरण किया गया आपको, जो लिस्ट थी ये आपको दिख रही होगी। देश कौन के दो भाग में दिया गया, बांग्लादेश, इंडिया, मालदीव, म्यांमार, ये सब आपको दिख रहे हैं। तो इस तरह से ये थाईलैंड, थाईलैंड में अंत में जाओगे तो जो निचली सीरीज है यहाँ पर ये अम्फान है, ये लिखा गया अम्फान है। तो अभी तक ये है, इसके बाद नई सीरीज आएगी जिसमें तेरह देश सम्मिलित हो जाएंगे। कौन-कौन से देश सम्मिलित हो जाएंगे वो आपको हम अभी दिखा रहे हैं। ये, ये कुछ दिन पहले, दो दिन तीन दिन पहले मैंने फेसबुक पर शेयर भी कर दिया था, पुराना नाम और नया नाम दोनों आया था। तो देखो इसमें कौन-कौन से देश हैं, आप देखें, Bangladesh, India, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arab, Sri Lanka, Thailand, United Arab Emirates और यमन। अब इनमें जो सीरीज शुरू की जाएगी, जैसे बांग्लादेश नंबर वन पर है तो शुरू क्या किया जाएगा कि list one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen. तो पहले क्या किया जाएगा, जो अम्फान के बाद अब दूसरा चक्रवात आएगा तो पहला नाम दिया जाएगा निसाग्रा, निसारगा, सॉरी निसारगा, निसर्ग कह सकते हैं, बंगला, बंगला भाषा है निसारगा, निसर्ग, उसके बाद गति, नेवार, इस तरह से नाम आएंगे। तो पहले सीरीज ले ली जाएगी बांग्लादेश की, फिर इंडिया की आएगी, फिर Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arab, Sri Lanka, Thailand, United Arab Emirates और यमन। तो तेरह नाम फर्स्ट सीरीज के हो गए, तो फिर दूसरे सीरीज के, तीसरे, चौथे, पांचवें, तेरह तक ये नाम आएंगे। क्लियर? तो ये अम्फान की स्थिति रही, सामान्य नॉलेज दे दिया गया। अगर कोई और भी ऐसी एक्टिविटी हो रही है जो ज्योग्राफिकल, तो बीच-बीच में हम ऐसी वीडियो लेकर आएंगे जो करंट पर हो, तो इसमें से क्वेश्चन भी आ सकते हैं और आपके लिए ये जरूरी भी है थोड़ा जानना। ठीक, ओके, thank you.